अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ पूरे दिन की रूटीन शेयर करूंगी। एक्चुअली इसमें सिर्फ खाने पीने वाली बातें हैं, तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एक्चुअली सुबह का टाइम था, छुट्टी का दिन है, तो हम लोग ना एक दिन पहले पेंसिल्वेनिया गए हुए थे, जो बोर्ड वॉक का व्लॉग मैंने शेयर किया था ना वहाँ पर। तो उधर ही वाजिबा रेस्टोरेंट है जहाँ से हमने कुलचे चने पैक करवाए थे और सुबह नाश्ते के लिए। तो बस अभी सुबह का टाइम है तो ये नाश्ता हम लोगों ने गर्म करना है। इनके कुलचे चने इतने मज़े के होते हैं क्योंकि हम यहाँ यूएस में ना कुलचे चनों को बहुत मिस करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक जगह तो ज़रूर मिल गई जहाँ पे बिल्कुल लाहौरी स्टाइल कुलचे और चने होते हैं। तो है तो वो बहुत दूर, लेकिन ये बात है कि तकरीबन एक्सेस में है, तकरीबन 45 टू 50 मिनट्स की ड्राइव है। तो अक्सर कभी चक्कर लग जाए तो वहाँ से फिर हम ले आते हैं। तो साथ ही मैंने चाय जो थी वो गर्म होने के लिए रख दी, ओवन को प्री हीट किया और उसमें नान गर्म होने के लिए रख दिए क्योंकि फॉइल में रैप थे। तो मैंने सोचा क्या एक एक निकाल के मैं कुलचे को गर्म करूँ, तो बेटर है कि मैं ना उसमें कर लूँ क्योंकि इन पर तिल भी लगे हुए होते हैं ना, तो फिर ये होता है कि फिर ओवन में ही अच्छे तरह से गर्म हो जाएंगे। फिर साथ में चने जो थे वो जिस सर्विंग डिश में मैं निकाल रही थी उसी में मैंने माइक्रोवेव में गर्म करना था। तो बस आ, ये देखें जी चने मैंने निकाल लिए हैं, शक्ल से भी बता रही है कि मज़े के हैं और हमेशा इनके अच्छे ही होते हैं। अगर आप दो दिन बाद भी ये चने खाएंगे तो हमेशा ऐसे लगेगा जैसे आप फ्रेश खा रहे हैं। हस्बैंड ने कहा चनों के साथ अंडा उबाल लो, तो बस हस्बैंड के लिए मैं एक अंडा उबालने के लिए रख रही थी क्योंकि बच्चे और मैं तो अंडा नहीं खाते इस तरह के चनों के साथ, मतलब हमारा कॉम्बिनेशन अक्सर लोग खाते हैं ना चनों को अंडे के साथ, और बाज़ार में भी अक्सर मिलते हैं। तो बस मैंने सोचा कि एक ही अंडा बॉईल कर लेती हूँ और साथ में चाय रेडी कर रही थी। और इसी तरह बस अच्छा लगता है छुट्टी के दिन जब आप कोई बाहर का नाश्ता करें, क्योंकि रोज़ अफरा तफरी की रूटीन होती है नाश्ते में। स्पेशली मैं पौने छः बजे उठती हूँ और फिर उसके बाद नाश्ता वगैरह बनाती हूँ और सबको वन बाय वन देना होता है, जाना होता है, तो बहुत अफरा तफरी की लाइफ होती है वीकडेज़ में। तो वीकेंड पे भी अक्सर ऐसे ही होता है। तो जब कभी बाहर का नाश्ता आ जाए तो ये इतना मज़ा आता है ना उस नाश्ते का। तो ये देखिए जी अंडे बॉयल हो गए, मैंने ऊपर इस तरह से सर इसके सजा दिए हैं। नाश्ता माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने अच्छे तरीके से इंजॉय कर लिया और उसके बाद चाय निकाल के हमने ड्रामे का एक एपिसोड देखा। चाय हमेशा हम नाश्ते के बाद पीते हैं। उसके बाद हम अपनी ग्रॉसरीज़ के लिए निकल गए। तो ग्रॉसरी करके हम आ रहे थे, आज खाने में कुछ नहीं बनाया था तो हस्बैंड ने ना समोसे ले लिए। तो बस हमने सोचा कि चाय के साथ ना दो चार चीज़ें और करके हम ना अपना पेट भर लेंगे, क्योंकि आज मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं था कुकिंग करने का और ग्रॉसरीज़ भी करनी थी। फिर मेरे बेटे की तबीयत ठीक नहीं थी, उसको डॉक्टर के दिखाना था, साथ में ये बच्चों के जो एनुअल चेकअप्स होते हैं ना तो वो भी थे। तो बस फिर इसी तरह हमारा पूरा दिन तो गुजर ही गया और कुलचे चने हमने दिन में खाए भी थे सुबह नाश्ते में, तो आ, फिर इतनी ज़्यादा भूख भी नहीं ना लगती, बस शाम को इसीलिए था कि लाइट सा ही कुछ हो जाए। तो अब चाय मैंने चूल्हे पे रख दी आते ही और साथ में समोसे जो थे उनको मैं बस प्लेट में निकाल रही थी कि इनको भी माइक्रोवेव कर लेती हूँ। तो ग्रॉसरी जो थी थोड़ी बहुत जो मैं लाई थी वो मैंने बाद में समेटनी थी। तो जो फ्रिज वाले आइटम्स थे जो इमीडिएट रखने थे उनको मैंने फ़ौरन कर दिया था ना। तो बस अब मेरे पास ना कुछ टाइम पहले मैं ये लेकर आई थी, गोल गप्पों की ट्रे मिल जाती है ना, तो ये आ, मतलब इसका मसाला वगैरह जो है वो बनाना था, तो ये मैंने रखे हुए थे कि चलो किसी दिन आ, कर लेंगे। और लॉन्ग वीकेंड भी था, तो साथ में ये पानी पूरी का जो एक पानी है ये मैं लेकर आई थी देसी स्टोर से, जो ना खट्टा है ना बहुत यानी कि मीठा है, मिक्स है और बड़ा मज़े का था। उसके साथ मैंने सोचा कि चलो चनों की ना वो बना लेती हूँ, जो गोलगप्पों में फिलिंग होती है ना। तो चने मेरे पास कैन वाले पड़े थे, मैंने एक बाउल में निकाले, साथ चना चाट मसाला उसमें मिक्स कर रही थी। तो अगर आप चाहें तो इसमें हरी मिर्चें, धनिया और प्याज भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास इस वक्त बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था, तो मैंने सिर्फ दही और चना चाट का मसाला ऐड किया और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, ताकि हम इसको गोलगप्पों में फ़िल करें और पानी के साथ उसको एंजॉय करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रहा। और साथ में लौकी का हलवा पड़ा हुआ था, मैंने कहा चलो वो हस्बैंड को दे देती हूँ माइक्रोवेव में गर्म करके। टेरामिसो भी मेरे पास लेफ़्ट ओवर पड़ा हुआ था जो मैंने बनाया था, तो साथ में स्पगेटीज़ पड़ी हुई थी तो वो हमने गर्म कर ली, टेरामिसो रख दिया। तो माशाल्लाह देखें कितनी रौनक लगी ना दस्तरखान में कि कोई चीज़ बनाई भी नहीं है, थोड़ी थोड़ी पड़ी हुई थी। तो अक्सर फ़ायदा होता है लेफ़्ट ओवर्स का, तो इस तरह के मौक़ों पर काम आ जाती हैं चीज़ें। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी सी चाय हो गई हमारी और अच्छे तरीके से दिन गुज़र गया। तो ये देखें जी, चाय जो थी ना वो मैंने पानी और दूध की जो मिक्स वाली होती है ना वो रखी थी। वैसे मैं तो दूसरी वाली पीती हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड को ये वाली चाय ज़्यादा पसंद है। तो बस फिर हम जब इकट्ठे चाय पीनी हो तो हम इस तरह की पी लेते हैं, और जब मैंने अकेले में चाय पीनी हो तो मैं वो पानी के कावा पका के ना उसमें हल्का सा एवरी डे या कभी दूध हल्का सा मिक्स करके बस उस तरह की चाय पीती हूँ, या कभी कॉफ़ी पी लेती हूँ। तो बस अब ये कि समोसे जो थे ना इनके बड़े मज़े के होते हैं। हमारे पास ही करीब में एक शॉप है, मीट शॉप, उनसे मिलते हैं ये इनके गर्मा गर्म समोसे, तो बड़े मज़े के होते हैं। और चनों वाली जो चटनी होती है ना समोसों के साथ, उसको मैं मिस करती हूँ। अच्छा, ये मैं आपको दिखा रही हूँ हमारे लॉन में ना बड़े प्यारे से गुलाब के फूल खिले हैं, क्योंकि स्प्रिंग सीज़न चल रहा है तो बड़े प्यारे से खिले खिले आए हैं। वैसे पूरा साल ये बिल्कुल खाली रहता है, लेकिन इस मौसम में ना यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत गुलाब के फूल आते हैं। तो अक्सर चाहें तो बुके भी बना सकते हैं। खैर मैं इनको छेड़ती नहीं हूँ, ये वैसे ही बाहर अच्छे लग रहे होते हैं। तो साथ में मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रही थी, ये हमने मंगवाया था, ऑर्डर किया हुआ था इलेक्ट्रिक टूथब्रश। हमें आ, हमारा जो डेंटल है डॉक्टर, उसने भी रिकमेंड किया हुआ था डेंटिस्ट ने कि हम इसको यूज़ करें, क्योंकि हम क्लीनिंग वगैरह के लिए जाते रहते हैं तो वो होती रहती है हमारी तकरीबन थ्री मंथ्स के बाद। तो इसलिए फिर ये था कि आम रूटीन में भी ना हमें ये इलेक्ट्रिक यूज़ करने चाहिए। तो हमने ना ऐसा किया कि इकट्ठा मंगवा लिया, मतलब कि हस्बैंड का भी है और मेरा भी है, और साथ इसमें ना मल्टी अटैचमेंट्स है कि अगर चाहें बच्चे यूज़ करना चाहें तो चलो उनकी अटैचमेंट आप अलग से लगा लो और वो यूज़ कर लें, तो अपनी अपनी अलग से रख लें। और चार्जिंग स्टेशन जो है वो इसका एक ही है। ये देखिए इन्होंने एक वाइट है एक ब्लैक किट है, तो ये बड़ा अच्छा है, पोर्टेबल सा है, मतलब इनके जो बॉक्सेस हैं उसमें आप रख के कहीं पे भी इवन ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आराम से ले जाएं एक दफ़ा चार्ज करके। तो बस इस तरह से ये हमें बड़ा अच्छा लगा और अच्छा रिव्यू ही दूंगी मैं इसके बारे में। तो बस यही थी आज की मेरी छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन, ताकि आपको मेरी न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और कमेंट में ज़रूर बताया करेंगे कैसी लग रही हैं आपको मेरी वीडियोस। और मेरी कोशिश होती है कि एंटरटेनिंग वीडियोस आप लोगों के साथ बनाऊँ, इन्फॉर्मेटिव भी हो, एंटरटेनिंग भी हो और होम मेकर्स के लिए मोटिवेशनल हो। तो बस यही थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।